कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग ठीक होंगे। बहुत दिन से वीडियो नहीं आया है, मुझे पता है। क्या करूं, मैं गांव में गया था, बहुत सारे वीडियो मैं तैयार करके लेकर गया था। एक एक वीडियो का जो फाइल है ना वो ढाई तीन जीबी के आसपास है। तो गांव में इंटरनेट स्पीड इतना स्लो है, इतना स्लो है, मैं अपलोड में लगा दूं तो लगभग चार पाँच छः घंटे तक चला जाता है अपलोड होने में। उसके बाद प्रोसेसिंग वगैरह तो अलग है। तो इसीलिए शायद मैं दो तीन वीडियो में अपलोड किया था, उसके बाद मैं एक भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। और कल मेरा बर्थडे था, बहुत सारे भाई लोगों ने मुझे विश किया, तो थैंक यू उसके लिए। खैर, आज इस वीडियो में Realme Narzo 50A का डिटेल रिव्यू करूंगा। इस फ़ोन को मैं लगभग 45 डेज तक यूज़ कर रहा हूँ और अभी टाइम हो चुका है लॉन्ग टर्म रिव्यू देने का। इसको मैं प्राइमरी फ़ोन के हिसाब से यूज़ कर रहा हूँ। सच में यहाँ पे देख लो, आ, मेरा प्राइमरी सिम यहाँ पे डला हुआ है और प्राइमरी फ़ोन के हिसाब से लगभग मैं चौदह दिन तक यूज़ कर रहा हूँ, अच्छी तरीके से जानने के लिए फ़ोन को करीब से। तो चलो डिटेल में रिव्यू जानते हैं। शुरू में बैटरी का बात करूँगा। 6000 एम एच का बैटरी दिया है और काफ़ी पावरफुल बैटरी है सच में। इस फ़ोन को मैं रात में सोने के टाइम चार्ज में लगाता हूँ, फुल चार्ज हो जाता है सुबह तक। और उसके बाद मैं जब यूज़ करता हूँ, अगर मैं हेवी भी यूज़ कर लूँ ना तो दो दिन आराम से दे देता है। मतलब कैसे ऑप्टिमाइज करके इसका बैटरी दिया है मुझे पता नहीं है। इसका जो बैटरी है वो काफ़ी अच्छा है, ज़बरदस्त है। अगर आप ये फ़ोन खरीद रहे हो, अगर आपके पास ये फ़ोन है ना, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपका जो फ़ोन का बैटरी सर्विस है वो कैसा दे रहा है। अगर आप नॉर्मल यूज़ करोगे, मतलब कॉल वगैरह कर लेना, कभी-कभी गेम कैमरा वगैरह ओपन करके रखना, तो आपको तीन से साढ़े तीन दिन तक दे देगा। Screen on time, screen on time नहीं, जो बैटरी है हंड्रेड परसेंट से जीरो परसेंट आने के लिए तीन चार दिन तक चला जाएगा। और मैं हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो अगर आप दस ग्यारह हज़ार के आसपास किसी भी स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो ना जिसका बैटरी काफ़ी अच्छा हो, तो ये फ़ोन मैं आप लोगों के लिए सजेस्ट करूंगा। सच में इसका बैटरी काफ़ी अच्छा है। और आप लोगों को पता है एक यूट्यूबर फ़ोन को किस तरीके से यूज़ करता है। मुझे पता है थोड़ा बजट फ़ोन है, यूज़ करने में थोड़ा सा दिक्कत आता है मुझे, आ, क्योंकि यहाँ पे 90 हर्ट्ज या 120 हर्ट्ज वगैरह नहीं है, फुल एच डी डिस्प्ले नहीं है, तो इसके वजह से मुझे यूज़ करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। फिर भी आप लोगों के लिए मैं 14 दिन तक यूज़ कर रहा था और मक्खन का बैटरी सर्विस मिला। सच में इसका बैटरी जो सर्विस है वो देखकर मैं फिदा हो चुका हूँ। अठारह वाट का फास्ट चार्जर तो दिया है, लेकिन चार्ज होने के लिए टाइम लगाता है, तीन साढ़े तीन चार घंटे तक चला जाता है। तो इसीलिए मैं सोने के टाइम में चार्ज में लगा देता हूँ और सुबह उठ के देखता हूँ फुल चार्ज हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं, और दिन भर चला जाएगा। ऐसा नहीं है कि हाफ दिन में ही खत्म हो जाएगा, आपको फिर से चार्ज में लगाना पड़ेगा 3-4 घंटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सोने के टाइम में चार्ज में लगाओ, सुबह उठ के देखो फुल चार्ज हो गया है, मस्त एक दिन आराम से चलाओ। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। रियलमी यहाँ पे कमियां छोड़ दिया है। यहाँ पे 6.5 इंच का H D plus I P S L C D panel दिया है। अच्छा डिस्प्ले है, लेकिन अगर फुल एच डी देता ना और भी बढ़िया होता। अगर आप लोग ज़्यादा मूवी वगैरह देखते हो या ज़्यादा वीडियो, ज़्यादा यूट्यूब वगैरह देखते हो तो आपके लिए दिक्कत हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे एच डी प्लस डिस्प्ले है तो उतना अच्छा वीडियो का क्वालिटी या देखने का एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और यहाँ पे कोई भी रिफ्रेश रेट नहीं दिया है कि एच डी डिस्प्ले है उसके वजह से हाई रिफ्रेश रेट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। 570 निट्स ब्राइटनेस दिया है, आउटडोर में काफ़ी अच्छी तरीके से देख पाओगे, बहुत ज़्यादा ब्राइट है। मैं यूज़ कर रहा हूँ, मुझे पता है आउटडोर में कोई भी दिक्कत नहीं होगा अगर आप यूज़ करोगे आउटडोर में ज़्यादा टाइम तो। और आप लोगों को मैं एक जानकारी दे दूँ, मैं 14 दिन तक यूज़ कर रहा हूँ और ये फ़ोन मेरे हाथों से इतनी बार गिरा है, मेरे हाथों से इतने बार कोई भी फ़ोन नहीं गिरा है जितने बार ये फ़ोन गिरा है। और उसके बाद भी नहीं तो कोई क्रैचेस और नहीं तो यहाँ पे कुछ भी, यहाँ पे देख लीजिए कुछ भी निशान वगैरह कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए कोई भी क्रैचेस वगैरह नहीं है, तो ये मुझे बढ़िया लगता है। और हाथों का निशान तो बिल्कुल भी नहीं आता है। पॉलीकार्बोनेट की वजह से काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मुझे दिया है। मुझे दिक्कत होता है यहाँ पे जो ग्लास है, यहाँ पे थोड़ा बहुत हाथों का निशान बोल लो या क्रैचेस वगैरह बोल लो वो आ जाता है, वरना बैक पैनल में कोई भी क्रैचेस नहीं आता है। फिर भी मैं यहाँ पे बैक केस लगा कर रखता हूँ, आप लोग भी खरीद सकते हो, ऐसे भी ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है बैक कवर का। फिंगरप्रिंट इसका मक्खन की तरह काम करता है। फेस अनलॉक इसका मैं बंद करके ही रखता हूँ, लेकिन फिंगरप्रिंट मक्खन है। कॉल क्वालिटी वगैरह बढ़िया है, कॉल क्वालिटी के मामले में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगा और नेटवर्क भी काफ़ी अच्छा खासा रहता है इस फोन में। तो कॉलिंग के मामले में बोल लो या इंटरनेट यूजेस के मामले में बोल लो, नेटवर्क रहने के मामले में बोल लो, कुछ भी दिक्कत नहीं देगा। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आप लोगों को प्रोवाइड करेगा ये फोन। चलो अभी परफॉर्मेंस के पास देखते हैं। इस फोन में मीडियाटेक का हेलियो जी एट्टी फाइव चिपसेट दिया है। डायरेक्टली कुछ मैं आप लोगों को गेम प्ले दिखा रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसका गेम प्ले मुझे काफ़ी अच्छा लगा। हाँ, कभी कभार लैग जीटर वगैरह मुझे दिखाई देता है, ऑब्वियसली बजट फ़ोन है तो उतना अच्छा एक्सपीरियंस तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो मिल रहा है अगर आप नॉर्मल गेमिंग करते हो तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। क्योंकि मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे पता है। इस फोन में मैं बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया भी खेला हूँ, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। अगर आप लोग इस फोन का डिटेल गेमिंग रिव्यू या परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से जानना चाहते हो तो हमारे गेमिंग चैनल में जा सकते हो, वहाँ पे डिटेल में इस फोन का गेमिंग रिव्यू किया हूँ। और सिर्फ इस फोन का नहीं, इस फोन के साथ इस प्राइस में जितना भी हाई परफॉर्मेंस वाला फोन आता है उसके साथ मैं कंपैरिजन भी किया हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा हमारे गेमिंग चैनल का, जरूर सब्सक्राइब करना और जरूर वो सारे वीडियो देख लेना, आप लोगों को क्लियरली पता चल जाएगा। और हीटिंग इशू बिल्कुल भी नहीं है, हमारे गेमिंग चैनल में हीटिंग टेस्ट करके भी दिखाया हूँ, तो जल्दी जाओ गेमिंग चैनल में, ये वीडियो खत्म होने के बाद जाना, वरना बीच में छोड़ के मत जाना, पूरा देख लो। और हाँ, प्रमोशन हो रहा है तो और एक प्रमोशन कर दूँ। इस फोन का मैं वाटर टेस्ट किया था और ये जो यूनिट है ये वाटर टेस्ट वाला यूनिट है, तो उसके बाद भी इस फोन में कोई भी दिक्कत नहीं है। ज़्यादातर वाटर टेस्ट के बाद बैटरी में दिक्कत आ जाता है, लेकिन इस फ़ोन में बैटरी में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आया और उसके बाद काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रहा है। तो अगर आप लोगों को वाटर टेस्ट भी देखना हो ना तो कार्ड में लिंक डाल दूंगा, वो भी देख लेना। हमारे पास है फोर जी बी का वेरिएंट, इसका रैम मैनेजमेंट अच्छा है, मतलब ऐसा नहीं है कि फ्लैगशिप जैसा मिलेगा, ऐसा तो नहीं है, बजट के अंदर जैसा मिलता है। आ, एक दो घंटे के अंदर जो सारे ऐप आप लोग ओपन किए थे लगभग एट्टी सेवेंटी परसेंट ऐप रैम में रहता है। ऐसा नहीं है कि ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आप लोग ऐप वगैरह ओपन करोगे तो रैम में रहेगा। ये फ्लैगशिप में होता है, सैमसंग के फ़ोन में फ्लैगशिप में होता है, लेकिन बजट में सारे फ़ोन में आप लोगों को ये सब कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। चलो कैमरे के पास देखते हैं। बैक साइड की तरफ 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है। इसका कैमरा उतना खास नहीं है, उतना अच्छा क्वालिटी नहीं मिलेगा। फिफ्टी मेगापिक्सल जो है ना वो उतना खास नहीं है, मुझे लगता है फिफ्टी मेगापिक्सल से ही जो पिक्चर खींचता है नॉर्मल से भी सेम पिक्चर खींचता है। और ऐसे भी फिफ्टी मेगापिक्सल से अगर आप पिक्चर खींचोगे तो जो एम बी है, साइज है, वो ज़्यादा कर देता है, वरना मुझे डिफरेंस नहीं लगा दोनों सेंसर में से, नॉर्मल और फिफ्टी में से। तो ऐसा मुझे लगता है सेल्फी कैमरा भी और भी ज़्यादा इम्प्रूव करना चाहिए था, ज़्यादा ब्यूटी कर देता है, डिटेलिंग उतना नहीं आता है। तो ये सब कुछ के मामले में रियलमी को ध्यान देना चाहिए बजट के अंदर। और बैक कैमरा ठीक ठाक है, सेल्फी कैमरा में डिटेलिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, एज डिटेक्शन में भी कभी कभार आ, मेरे एज को ब्लर कर देता है, जो कि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। और आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ये सारे कैमरा सैंपल आप लोगों को कैसा लगा। अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ मेरा Honest Opinion कि ये फोन आप लोगों को बाई करना चाहिए कि नहीं। फ़ोन का जो प्राइस है वो ग्यारह हज़ार के आसपास है और मुझे लगता है इस प्राइस में किलर फ़ोन है, लेकिन इस फ़ोन को मैं परचेस किया था नौ हज़ार पाँच सौ रुपीज़ देकर और इस प्राइस में मुझे तो काफ़ी अच्छा डील मिला है। अगर आप ग्यारह हज़ार देकर भी बाई कर रहे हो ना तो भी मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आप लोगों को प्रोवाइड करेगा। अगर आप लोगों के मेन प्रायोरिटी है बैटरी तो ये फ़ोन आप लोगों के लिए सबसे पहला नंबर में आएगा। तो यही था मेरा Honest Opinion, आप ले सकते हो इस फ़ोन को। अगर आप फुल एच डी के साथ जाना चाहते हो तो इन्फिनिक्स का हॉट इलेवन एस है, उसके पास देख सकते हो, इससे अच्छा वो फोन है, वहाँ पे रिफ्रेश रेट वगैरह भी दिया है, लेकिन बैटरी के मामले में ये विनर रहता है। तो यही बताने का मैं कोशिश कर रहा था। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।